कि नवसकार अध़ी का सिल्सला बजारोगा के अंदर मैं हूँ आपकी साथ अकिलेश हटी और ते हाज़िर हुँ आप सब M qui repay कम्यूटी बजारोगा अपडेट जानेंगी कि आज अस्बहा की कारभ़ारी सत्त में कॉनसी कम्यूटी किस बाद पर खुल ये community बजार कैसा खुलता नजर आ रहा है, किस community के अंदर की तभी मनी तेजी बनती नजर आ रही है और उसको रूपा मैतर की क्या राय है, ये सब जानने की कोशिश करेंगे, और उनसे ये भी जानेंगे कि आज वह कौन सी communities होंगे, जिनके अंदर अच्छा मुनाफ़ा कमा के चला जा सकता है, सबसे पहले हम non-agri communities में बात करेंगे यहाँ पे, सोने और चांदी से, तो बीते सत्र में हमने देखा था, कि जो सोना था, वो जादा डॉलर तेज होने की वज़ा से, जो US डॉलर था, वो यूरो के अंगेंस्ट की बात की जाया, तो उसके comparison में 16 मंत के पेता, जिसकी वज़ा से, डॉलर में तेजी आई, और उसका जो impact है, सोने की कीमतों के उपर परता नजर आया, और जो सोना है, वो कहीं न कहीं अपनी उपरी कीमतों से तूटता नजर आया है, आपको बता दें, कि सोना इस वक्त, international spot market के अंदर, 1808 डॉलर पर कारुबार कर परती नजर आ रही है, तो गोल्ड और सिल्वर दोनों में ही डॉलर के तेज रहने का असर देखने को मिला है, बात करें याँसे अगर कच्छे तेल की, तो कच्छे तेल देखने 76 डॉलर पर है, आदे फीजदी से जादा की गिरावट है, और ब्रेंट कुरू डॉल भी 89 ड लगवग एक महीना पहले आती भी देखी थी, तो आज सोना चांदी कच्छा तेल बेस मेटल्स का बजार कैसा रहेगा और क्या रिंडिती अपना का चलना सही रहेगा, आई जान लेते हैं रूपा जी से, रूपा जी बहुत बहुत स्वाहत हो आपा मागड़ाम सीवी पर, बूपा जी देख रहे हैं कि गोल और सिल्वर अब कहीं न कहीं फिसलते नजर आ रहे हैं, हमने बीते सेत में डॉलर को यूरो के अगेस 16 महीने के उपरी सतर पर देखा है, और उसका असर सोने चांदी की कीमतों पर भी कहीं न कहीं पढ़ता नजर आया, आपको क्या लगता है, क्या सोना अठार सो डॉलर के नीचे फिसलता नजर आ सकता है? सस्टेन था कल मौनिंग में, आज देखिया आप अठारा सो डॉलर पर कारोबार करता नजर आ रहा है, आज हलकी सी बाउंस बैक दिखा रहा है, लेकिन नीचे में 1780 के आसपास सपोर्ट ले सकता है, वहीं चांदी भी 24 डॉलर 20 सेंट के आसपास लुडती हुई नजर आ सक सकता है, लेकिन यर ओन यर बेसिस पे अगर हम देखेंगे तो पॉजिटिव है आप लोग नीचले सरो पर लोंग टर्म स्ट्राटेजी बाइंग की रहे की जा सकती है, और इंटर डे में भी आज थोड़ा बहुत बादार जो है सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है, जैसे कि कल हमने इसको 48,000 के नीचे लुड़कते हुए देखा है, तो आज मुझे लगता है कि एक बच 47,800 के आज पर सपोर्ट लेकर वापिस से 48,100 और 48,200 के रेंज में घुमता हुआ दिखाई दे सकता है, यानि कि प्रेशर है, आज 100 से 1500 पॉइंट की गिरावाट आज इ 400,000 के नीचे लुड़कते हुए दिखाई दे सकते हैं, जी, रूपा जी हम देख रहे हैं कि सोना चांदी बले ही अभी कुछ ट्रेडिंग सेशन से नर्मी के साथ ट्रेड करते नजर आ रहे हो, लेकिन ओवरल जो मार्किट एक्सपर्ट भी हैं, बुलियन मार्किट के जो उनका भी यही कहना है कि साल 2022 में सोना चांदी इस 2021 के मुकाबले और अच्छी तेजी के साथ कारुबा करते नजर आ सकते हैं, नए हाईज भी बनते नजर आ सकते हैं, इस पर आपका क्या कहना है? इस तरीके का सिनेरियो बन रहा है, और आप फिछा इतिहास उठा कर देखें, हर साल की अगर हम बात करें, इस साल का आउटलूक लेकर चले, तो हमेशा ही सोनी ने एक अच्छा रिटर्न दिया है, यह से रूपजी नजर डालने है, अगर कच्छे तेल की कीमतों की तरफ, तो देख रहे हैं, डबलू टी है चीहत्तर डॉलर पर और ब्रेंट कुरू डॉल, उन्हासी डॉलर का कारवा कर रहे हैं, आदे फीजदी से कि गिरावट दोनों के अंदर बंदी नजर आ रही है, रूपजी खबर निकल के सामने आए कि जो अमेरिका है, अपने जो इमेर्जन्सी स्टॉक पाइल्स हैं, जो इमेर्जन्सी के लिए स्टॉक रखा जाता है कच्छे तेल का, कच्छे तेल की कीमतों को कम करने के लिए उसमें से inventories कुछ बढ़ा सकता है, वो stock का इस्तमाल कर सकता है, ऐसे में आपको क्या लगता है, जो demand concern है और supply concern है पूरे globally कच्छ तेल का और फिर उपर से US द्वारा ऐसे inventories जारी करना, तो कच्छ तेल में आगे जाके कैसे रुजान देखने को मिल पायागा? देखिए अभी fundamentally कच्छ तेल थोड़ा सब उपरी सरों से लुड़कता हुआ दिखाई दे रहा है और जिस त्रीके से supply बढ़ने की ख़मरे निकल कर आरे हैं और करोना के केस बढ़ने हैं, उसका एक impact है जिसकी वज़ों से कच्छ तेल लुड़कता हुआ दिखाई दे रहा है बजारों की बात कर लें तो विदेशी बजारों में भी प्रेशर इंटैक्ट है और नीचे विए 75 डोलर के आसपाद सपोर ले सकता है मार्किट और अदर्वाइस वहां से फिसला तो 50 डोलर तक नीचे बजार जा सकता है जी यह से रूब जी नेजर डालें कर बेस मेटल की कीम्टों की तरफ तो देख siitä बेस मेटल का बजार अच्छा आज चाहिए तेजी के साथ कारोबा करता ने जएर आले कल के मुकाबले आपको क्या लगता है क्या आज बेस में अच्छे लायों इस देखने को मिल पाएंगे इंट्राडे के अंदर वह बाउंस बैक आया है देफिनेटी इंकरड़े में भी तेजी का रुजवान है मुझे लगता है कि अभी बजार जो है उपर जा सकता है और इसके अंदर एक अपसरी मुमेंटम बन सकता है उपर की बात करें तो पंद्रहों सट्जेन होता है थो मुझे लगतर साथ तक 172 की रेंज बन सकती है सेम आधिज नीकल भी उपर में मुझे लगते है पंद्रह सो साथ तक जा सकता है तो फिलाल वेस मेटल्स के अंदर बाइंग करके चला जा सकता है जी, रुपाजी बात करें यहां से अगर नैचरल गेस की तो आपको क्या लगते हैं, क्या विंटर सीजन की डिमान्ड में नैचरल गेस की कीमतों में तीजी देखने को मिल पाईगी? पजी जानना चाहेंगे आपसे नॉन एग्री कमूरिटीज में टॉपिक्स किया रहेंगे जी तो यानि कि बेस मेटल्स में ही खरीदारी में रहा जा सकता है और अच्छा मुनाफ़ा कमा के चला जा सकता है रुपजी दर्शक जिन्वें हमारे साथ जिनका सवाल सोने चांदी को लेकर आ रहा है इनका सवाल है कि इनके पास फिजीकल में सोना रखा हुआ है अभी तो क्या उनको अभी अगर खरीदना चाहें तो क्या यह जो लेवल्स अभी देखने को पिल रहे हैं क्या यह लेवल्स अच्छे हैं सोने में खरीदारी करने के लिए और अपने पास जॉल्री खटा करने के लिए इस आप से वैडिंग सीजन भी है और भी तब आपको सोना अच्छा रिटन देता हुआ दिखाई देगा तो यह तो बात करी थी हमने यहापने नॉन एगरी कमुरिटीज की फिलाल सिलसला बजारों का में अभी के लबस इतना ही लेकिन आपका इजाए गने क्योंकि खबरों का सिलसला लगाता यूँ ही बना रहेगा मार्केट अमसी भी पर